लेकिन अब ये गांधी परिवार में एक ये तो नई पॉलिटिकल एंट्री है। जी प्रियंका जी एंटर हो गई, Rahul जी तो पहले ही आ गए थे, सोनिया जी भी थी, अब ये robert vadra की भी एंट्री है।
अब सारे पटाखे फुस हो लिए तो एक आधा और आ जाए।
क्या आपको लगता है दक्षिण भारत में कमल खिलेगा?
मैं उदाहरण देता हूं, आप उससे समझ लीजिए क्या होने वाला है।
जी।
त्रिपुरा में हमारी एक सीट नहीं आती थी, हमने वहां दूसरी बार पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई।
जी।
असम में हम कभी जीत नहीं पाते थे, दूसरी बार हमने सरकार बनाई। साथ लगते हरियाणा में एक बार नहीं, दूसरी बार हमने सरकार बनाई। ऐसे बहुत सारे राज्य जहां हमारी सरकारें बनती नहीं थी नॉर्थ ईस्ट में, वहां आज एनडीए की सरकारें हैं। मैं इतना ही कहना चाहता हूं, बंजर भूमि पे भी हमने कमल खिलाकर दिखाया है। अब तो 10 साल की उपलब्धियां मोदी जैसा नेतृत्व है, 400 पार करके दिखाएंगे, दक्षिण में भी इतिहास बनाकर दिखाएंगे।
लेकिन इतना कॉन्फिडेंस है तो इतने नेताओं को क्यों लेना पड़ रहा है? नवीन जिंदल को अभी आपने ले लिया, अब कांग्रेस कह रही है कि इन पे तो भ्रष्टाचार का आरोप था। ऐसे ही कई सारे नेताओं को आपने ले लिया जिनके ऊपर आरोप लगे थे। प्रफुल्ल पटेल एनडीए का पार्टनर है, जिसको bjp ने लिया उसको आपके गठबंधन ने ले लिया। तो क्या करिएगा कि ये वॉशिंग मशीन का एक टैग आप पर लगाया जाता है?
देखिए, जिनके ऊपर नहीं नहीं अच्छा है, जो आरोप विपक्ष को लगाने लगाने ही चाहिए, लेकिन मुझे भी इसका उत्तर देना है कि आरोप लगे, आरोपों के बाद तथ्य जुटाने पड़ते हैं, जांच करनी पड़ती है और कोर्ट में वो सबूत देने पड़ते हैं।
जी।
ये जांच एजेंसियां अपने काम को जारी रखें, चाहे वो भाजपा का नेता हो या किसी गैर भाजपा दल का नेता हो, जिसने भ्रष्टाचार किया है, मेरी मांग, और मैं आपको विश्वास भी दिलाना चाहता हूं कि हमारी सरकार में कहीं हस्तक्षेप नहीं होता है।
जी।
जांच एजेंसियां स्वतंत्र हैं, वो निष्पक्ष जांच करें, सबूत इकट्ठे करें और भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई करें, चाहे किसी भी राजनीतिक दल के हों।
जी, मैं अब क्योंकि आप गारंटी की बात कर रहे हैं, 400 सीटों की बात कर रहे हैं, तो मैं दो नेताओं की आपको बाइट सुनवाना चाहता हूं। वो है लालू यादव और Charandas Mahant. Charandas Mahant leader of opposition है छत्तीसगढ़ के और कांग्रेस के बड़े नेता हैं। दोनों की बाइट सुनिए, उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के बारे में क्या शब्द बोले और किस अंदाज में बोले।
एक संरक्षक चाहिए अच्छा लाठी धर के बांधने वाला। नरेंद्र मोदी के खिलाफ अगर कोई लाठी धर के खड़े हो सकते तो तुम्हारे सांसद खड़े हो सकते। हम मतलब लाठी धरैया आदमी चाहिए, नरेंद्र मोदी के मूड फोड़ैया आदमी चाहिए।
बोलता कि परिवारवाद है, परिवार के लिए लोग लड़ रहे हैं। तुम्हारे पास परिवार नहीं है और तुम हिंदू भी नहीं है। तुम्हारी माता जी का जब जब अवसान हो गया तो हर हिंदू अपने माँ के शोक में केश दाढ़ी बनवाता, दाढ़ी छिलवाता।
क्यों नहीं छिलवाया बताओ?
लालू जी ने बोला कि मोदी का तो परिवार ही नहीं है, चरणदास महंत तो कह रहे हैं कि मोदी का मुंह तोड़ने के लिए, सर तोड़ने के लिए हमें लोग चाहिए, वो सांसद भेजिए आप।
देखिए, कोई कोई फोड़ने की बात करता है, कोई सिर तोड़ने की बात करता है, कोई देश में आग लगाने की बात करता है, कोई लोकतंत्र खत्म करने की बात करता है। जब इनके पास देश के लिए कोई विजन ना हो तब ये ऐसी ही बातें करेंगे, क्योंकि मूल मुद्दों से ध्यान हटकाना चाहते हैं, भटकाना चाहते हैं। और मैं आपको बताऊं, हम लोग जनता के बीच में अपनी 10 साल की उपलब्धियां, भारत का बढ़ता मान सम्मान और मोदी जी की लोकप्रियता, उनका काम, इसको लेके जा रहे हैं। हम उसी पे ही चलेंगे, मोदी जी का नाम और भारतीय जनता पार्टी का काम।
जी, कि मोदी जी के परिवार पर जो टिप्पणी हुई, bjp ने के सब नेताओं ने लिखा, आपने भी लिखा कि हम मोदी जी का परिवार हैं, कई सामान्य लोगों ने भी लिख दिया, तो क्या ये वाकई चौकीदार चोर चोर टाइप की मूवमेंट bjp के लिए है?
देखिए, जितने मर्जी आरोप लगाएं मोदी जी पर चिपकता नहीं है। लोगों को पता है कि ना उनका अपना कुछ है ना किसी और का कुछ है। उनको तो जो मिलता है वो भी वो पीएम रिलीफ फंड से लेके बाकी सब में योगदान दे देते हैं।
जी,
यानी कि मोदी जी का अपना कुछ नहीं, मोदी जी का अपना कोई है तो 140 करोड़ भारतीय उनके परिवार के रूप में है।
जी,
इसलिए लोग लिखते हैं मैं भी मोदी का परिवार। मैंने भी लिखा मैं भी मोदी का परिवार। मैं तो चलो उनके राजनीतिक दल से हूँ, लेकिन छोटे-छोटे बच्चे कहते हैं मैं भी मोदी का परिवार, बहनें कहती मैं भी मोदी का परिवार।
सर, जैसा कि हमने आए दिन मोदी जी को कॉन्फिडेंस के साथ में बोलते हुए सुना है और अभी शो के शुरुआत में आपने भी ये बात बोली कि अगर bjp 2024 का लोकसभा चुनाव जीतती है तो यकीनन भारत जो है वो वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा। तो सर, मेरा सवाल ये है आपसे कि वो कौन सी स्ट्रैटेजीज़ हैं bjp की, वो कौन से टॉपिक्स, वो कौन से मुद्दे होने वाले हैं जिन पर वो काम करेंगे, जिन्हें वो हाईलाइट करेंगे, जिनसे आप ये टारगेट अचीव करने वाले हैं थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी का?
जी,
पिछले 10 सालों में क्या बदला है? 10 साल पहले मात्र 74 एयरपोर्ट थे, आज 150 एयरपोर्ट हैं। 2014 में छियानवे हजार किलोमीटर नेशनल हाईवे की सड़कें थी, आज 1.5 लाख किलोमीटर है। उस समय केवल 5 शहर मेट्रो के साथ जुड़े थे, आज 20 शहर मेट्रो के साथ जुड़े हैं।
जी,
उस समय 0 वंदे भारत थी, आज 41 वंदे भारत है। उस समय 20,000 किलोमीटर इलेक्ट्रीफाइड रेलवे लाइन थी, आज 41,000 किलोमीटर है। आज हम पोर्टवेज भी बना रहे हैं, नेशनल हाईवे भी बना रहे हैं, दिन में 91 किलोमीटर रूरल सड़कें और 34 किलोमीटर नेशनल हाईवे बना रहे हैं। उस समय 7 एम्स थे, आज 22 एम्स हैं। उस समय तीन सौ चौरासी मेडिकल कॉलेज थे, आज 706 मेडिकल कॉलेज हैं। उस समय 450 यूनिवर्सिटी थी, आज 1100 यूनिवर्सिटी है। उस समय 16 आईआईएम थे, आज 23 हैं। 12 आईआईटी थे, आज 19 हैं। उस समय अगर आप देखेंगे तो भारत 10वें नंबर की अर्थव्यवस्था था, आज 5वें नंबर की अर्थव्यवस्था बना है। आप कोई क्षेत्र उठाकर देखिए, भारत ने जो 60 साल में अचीव किया उससे ज्यादा 10 साल में मोदी सरकार में अचीव किया है।
जी, मुझे लगता है इससे ज्यादा एलॉबरेट आपको जवाब नहीं मिल सकता। नॉन स्टॉप बोले हैं तो दूसरी बार जोरदार तालियां, नॉन स्टॉप बोले हैं सारी उपलब्धियां। मुझे लगता है कि अब बढ़ते हैं आगे, आईपीएल फॉलो कर रहे हैं आप, क्योंकि आप खेल मंत्री भी आईपीएल फॉलो कर रहे हैं आप?
मैं अखबार में या फिर फोन पे स्कोर देख लेता हूं और कौन जीता, लेकिन एक बात तो है कि क्रिकेट में अब एक के बाद दूसरे बड़े स्टार्स निकल के आ रहे हैं।
जी।
ऐसे बाकी खेलों में भी हमारे, अगर आप देखिए अमीश जी, कभी
लेकिन आजकल ग्राउंड में हूटिंग भी हो जाती है, मतलब जो ट्रोलिंग पहले सोशल मीडिया पे होती थी, प्लेयर्स की ट्रोलिंग होने लग गई है, तो उस पर कुछ कहना चाहते हैं? हाल ही में एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ।
Rahul जी मैच देखने नहीं गए कहीं पे?
नहीं नहीं, रा, मैं Rahul की बात नहीं कर रहा, मैं हार्दिक पांड्या की बात कर रहा हूं, जो उनके साथ घटना हुई ग्राउंड पे।
अच्छा, नहीं नहीं, देखिए क्राउड का एक स्वभाव है, वो किसी की भी ट्रोलिंग कहीं पे भी कर सकता है। लेकिन मैं इतना कहूंगा, खेल ने आज हमारी वो क्षमता बना दी है कि कभी हम लोग सेंचुरी बनाते थे क्रिकेट की फील्ड में, लेकिन हमने खेलों को इतना विस्तार और इतना आगे बढ़ाने का काम किया कि अब की बार जब एशियन गेम्स हुए तो भारत ने 107 मेडल जीते हैं।
जी। जी, तालियां हमारे सब मेडल विजेता के लिए। लेकिन लेकिन नेता पार्टी बदलते हैं तो कोई कुछ नहीं कहता है, उस बेचारे ने एक टीम के बदल ली, लोग पीछे पड़ गए।
देखिए, ये तो आईपीएल में क्या है, फ्रेंचाइजी के ऊपर निर्भर करता है आपको किस खिलाड़ी को रखना, किसको छोड़ना है।
जी।
अगर मुंबई को लगा होगा कि उनकी टीम में इस खिलाड़ी का उपयोग ज़्यादा है और गुजरात को लगा होगा हमारा इसके बदले दूसरा आ सकता है, तो क्यों नहीं। ये तो प्रोफेशनल क्रिकेट है और इसमें लीग में यही है, दुनिया भर में खेल।
बिल्कुल, मैं मैं वही कह रहा हूं कि जब नेता पार्टी बदल लेते हैं तो लोग उनको वोट भी दे देते हैं, जितवा भी देते हैं। अब उन्होंने अगर अब टीम बदल ली तो उनकी उनको इस तरह से ट्रीट करना ये वाकई गलत है, ये मुझे पर्सनली लगता है।
मैं इतना ही कहूँगा, आईपीएल आज बहुत लोकप्रिय टूर्नामेंट हो गया, इससे रोजगार स्वरोजगार के अवसर मिलते हैं, नए खिलाड़ी उभरते हुए चेहरे मिलते हैं और इसी तरह हमें बाकी खेलों में भी लीग्स को और मजबूत करना चाहिए ताकि भारत में खेलों का और, अ, सिस्टम और सुदृढ़ हो।
जी। जी, एक सवाल क्या है,
सर, आप बीसीसीआई के युवा अध्यक्ष भी रहे हैं और आपने रणजी भी खेला है, तो सर एक मेरा मेरी निजी इच्छा है कि मैं आपके साथ क्रिकेट थोड़ा खेल सकूं।
क्रिकेट आपके साथ
कहाँ खेलोगे भाई? यहाँ है,
यहां पर खेलेंगे तो आपके लिए बैट बॉल हमें मंगाना पड़ेगा। मैं देखता हूं है कि नहीं बैट बॉल इधर है भाई, है। हाँ। आइए आइए आइए, तो अब आइए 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 पहले
चलो आ जाओ, आ जाओ, खेल लेते हैं।
अब आप एक बॉल करिए।
मारूंगा नहीं रोकूंगा, ठीक है कि मार दूं? मार दें? चलो क्या के मारता हूं, देखो, क-, बताओ कहां मारना है।
नहीं नहीं, वीडियो बॉल मत तुड़वाना भाई,
वो ऊपर, ऊपर मारे, चलो चलो चलो,
हमारी लाइट और वीडियो बॉल मत तुड़वाना। ओ
वही लगी ना।
जी, जैसे ही ओ चलिए बॉलिंग हो गई।
ना रहेगी, ना होगा बांस, ना बजेगी बांसुरी, ना होगा बॉल, ना होगी बैटिंग।
<laughs>
चलो
चलिए जोरदार तालियां अनुराग ठाकुर के लिए। अनुराग जी अब आप खड़े रहिए, बिल्कुल आखिरी दौर है। आ, मैं कुछ तस्वीरें दिखाऊंगा, पीछे तस्वीरें आएंगी और अनुराग जी आपका रिएक्शन लूंगा मैं। पहली तस्वीर देखते हैं किसकी आ रही है, मेरे लिए भी सरप्राइज है ये। अब बताइए, प्रतिभा सिंह हैं, सुक्खू जी हैं और विक्रमादित्य सिंह है।
देखिए, अपनों में घिरे नजर आ रहे हैं।
सरकार <laughs> तो सरकार बचेगी इनकी कि नहीं बचेगी?
मैं कह रहा हूं अपनों में घिरे नजर आ रहे हैं।
चलिए अगली तस्वीर देखते हैं कौन सी आ रही है। Rahul जी और प्रियंका जी।
देखिए क्या बात है,
तो प्रियंका जी Rahul जी से कुछ कह रही हैं,
फोटो बहुत अच्छी है वैसे।
फोटो बहुत अच्छी है।
खरी खोटी सुना रही हैं कि सलाह दे रही हैं? अच्छा चलो ये मानते हैं।
ऑडियंस कह रही है, सलाह दे रही है कि इलेक्शन मत लड़ो, पर लड़ रहे हैं वायनाड से वैसे
कहीं प्रियंका जी टिकट तो नहीं मांग रही?
जी। चलिए अगली तस्वीर देखते हैं कौन सी आ रही है। अब ये सब दो तो bjp में आ चुके हैं, तीसरा कह रहा है कि congress में कोटरी कल्चर है, congress समाप्त हो चुकी है, आपस में झगड़े हो रहे हैं हमारे।
देखिए दो के तो मैंने बयान सुने कि कैसे त्रस्त हो गए congress में, दूसरा मुक्केबाजी करके आ गए हैं।
जी। जी। अब अगली तस्वीर कौन सी आ रही है? मेरा पीसीआर कह रहा है बड़ा सरप्राइज है अनुराग जी के लिए, देखते हैं कौन सी है। ये तो आप ही की है।
मैंने फिर एक बार,
ये लग नहीं रहा कोई नेता है वैसे, मतलब लग रहा है कि कोई हैंडसम बॉय है।
ये पार्लियामेंट के बाहर की फोटो है, नए संसद भवन के बाहर।
जी।
और मैं क्रिकेट खेलता रहा तो मुझे पता है हैट्रिक का मतलब क्या होता है, आपको भी पता ही हैट्रिक का मतलब क्या होता है। तो हैट्रिक यानी कि तीसरी बार मोदी सरकार और तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने के लिए हम सब तैयार।
जी। अगली और आखिरी तस्वीर है, देखते हैं किसकी आ रही है और क्या हो रहा है। सचिन तेंदुलकर क्रिकेट खेल रहे हैं कश्मीर में और फॉर्मूला रेस हो रही है कश्मीर के अंदर।
चैन, यही बदलते भारत की तस्वीर है। कश्मीर में कितनी शांति आई है। आप कभी सोच सकते थे कि सचिन तेंदुलकर श्रीनगर में जाके, कश्मीर के किसी हिस्से में जाके हमारे कश्मीरी भाई बहनों के साथ क्रिकेट खेलेंगे? कभी सोचा था? अरे आप तो छोड़िए, Rahul गांधी जी, प्रियंका गांधी जी भी कभी कश्मीर जाने के बारे में सोच ही नहीं सकते थे। अगर यात्रा के बाद किसी ने जाके वहां पे भी छुट्टियां मनाई तो मोदी सरकार ने इतनी शांति लाई है कि दोनों भाई बहन बर्फ के गोलों के साथ खेल रहे थे।
तो ये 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 बदलता भारत है, ये मजबूत भारत है, ये सुरक्षित भारत है। और इसलिए मैंने कहा 10 साल में ये अहंकार नहीं, ये काम बोल रहा है कि 10 साल में हमने मजबूत नींव बनाई है, अब विकसित भारत बनाना है।
चलिए अनुराग जी, आप हमारे साथ आए और इस मंच पर आपने तमाम सवालों के बेबाक जवाब दिए, लेकिन चलते चलते आखिरी सवाल है, अपने लिए कितना वक्त मिल पाता है, परिवार के लिए कितना वक्त मिल पाता है?
जब आप राजनीतिक क्षेत्र में आ जाएं तो सारा समय अपना ही होता है, यानी कि जनता के लिए ही समर्पित हो तो सारा समय अपना ही है। परिवार का पूछो मत, अगर पत्नी अच्छी है तभी जाके राजनीति में इतना लंबा चल पाते हो, नहीं तो नहीं चल सकते, क्योंकि परिवार का बहुत बड़ा सहयोग होता है।
हम लोग वर्क लाइफ बैलेंस की बात करते हैं और वह आप लोग, आप कह रहे हैं कि मतलब आपका वर्क और वाइफ बैलेंस दोनों ठीक है,
बहुत अच्छा है। और मेरे बच्चे दोनों बेटे बहुत अच्छे हैं, एक की उम्र 20 साल होगी, लेकिन मुझे पता नहीं चला मेरा बेटा 20 साल का और मुझे और और
तब 20 साल का हो गया आपका बेटा, पर लगते नहीं है कि आप 20 साल के बेटे के पिता हैं, लगते हैं भाई?
और पता नहीं कब 20 साल निकल गए, ये भी पता नहीं चला। इसलिए राजनीति में बहुत कुछ खोना भी पड़ता है, लेकिन आप जब देखते हैं कभी पब्लिकली आके बैठो, किसी की बेटी आपकी गोद में आके बैठ जाए, किसी का बच्चा आएगा और फिर गाना गाना शुरू करेंगे, राम आएंगे तो।
कुछ गुनगुना दीजिए फिर एक बार, एक बार, एक बार हो जाए, हो जाए।
नहीं, बाकी लोग आएंगे, मैं ना ना मैं, मैं मनोज तिवारी और रवि किशन नहीं हूँ भाई, मैं ना ना ना, क्यों बाकियों को भगाना चाहते हैं?
नहीं मनोज तिवारी तो नहीं, बट नहीं फिर भी, पर फिर भी। <laughs> चलिए, वाकई राम मंदिर एक सवाल चल, क्योंकि आपने राम का जिक्र कर लिया तो राम के बिना तो ना शुरुआत है ना अंत है। तो जब राम मंदिर बन के तैयार हो गया और जब रामलला के दर्शन हुए, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि धूमल साहब का क्या कहना था, क्योंकि उन्होंने तो वो पूरी लड़ाई देखी, वो पालनपुर का अधिवेशन देखा जब bjp ने वो सुंदर सपना देखा रामलला का मंदिर बनाने के लिए, तो धूमल साहब का क्या कहना था, आपके पिताजी का क्या कहना था?
देखिए, मुझे लगता है पूरा देश ही बहुत एक और उत्साह में था, तो बहुत भावुक भी था।
बिल्कुल।
आपने ठीक कहा, पालमपुर अधिवेशन में हमने वो रेजोल्यूशन पास किया था कि भव्य राम मंदिर का निर्माण करेंगे, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं अमीश जी की तीन तीन पीढ़ियां भाजपा और जनसंघ की चलेगी, जहां पर धारा 370 हटाना, ट्रिपल तलाक से निजात दिलाना, राम मंदिर बनाना, कई बार तो लगता था हो भी पाएगा कि नहीं होगा, लेकिन इस देश की महान जनता ने जब रिकॉर्ड वोट नरेंद्र मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी को दिया तो हमने जो कहा था वो करके दिखाया और भव्य राम मंदिर का निर्माण तो करवाया ही।
जी,
सोमनाथ धाम, केदारनाथ धाम, काशी विश्वनाथ धाम, महाकाल लोक बौद्ध सर्किट और अयोध्या धाम में भव्य राम मंदिर का निर्माण भी करवाया।
इमोशनल हो गए थे आप जब रामलला की पहली तस्वीर देखी?
जय। रामलला की, देखिए मैं तो उन्नीस सौ चौरानवे में भी गया जब मैं क्रिकेट खेलता था, उस समय इसको फैज़ाबाद कहा जाता था अयोध्या जी को।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
मैंने तब भी खुले में टेंट में रामलला की वहाँ पर पूजा की और बहुत दुख होता था कि अपने ही देश में ये कैसे स्थिति है। लेकिन निर्णय आने के बाद दो साल के अंदर ही भव्य राम मंदिर का निर्माण करना और जो प्रतिमा बनी है वो किसी को भी भावुक कर दे, मन मोहने वाली है।
वाकई।
और शिल्पकार ऐसे हों तो मुझे लगता है बहुत सुंदर बने हैं।
नहीं, ये तो मतलब राम मंदिर
और धूमल जी की आपने बात कही तो सौभाग्य से उस दिन मैं अपनी कुल देवी अवा देवी वहीं पर ही था, तो वहाँ पे भी करके मेरे घर पे एक बहुत बड़ा कार्यक्रम हुआ, पूरा गांव हमारे घर पे पूजा पाठ उस दिन कर रहा था।
जी, धूमल साहब तो इमोशनल हो गए होंगे।
बिल्कुल बहुत इमोशनल थे क्योंकि उनकी पीढ़ी ने जो, जो सोचा था उस समय वो आज पूरा होता नजर आ रहा है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस मंच पे आने के लिए Anurag ji, thank you so much.
धन्यवाद। Thank you, thank you.